नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। आप सभी लोगों का central kyc registration start हो चुका है। central kyc registration kya hai और किस प्रकार से आप लोग अपना ckyc registration certificate प्राप्त कर सकते हैं, सेंट्रल रजिस्ट्रेशन ckyc kya hai और इसमें किस प्रकार से आपको बेनिफिट व लाभ मिलता है, इसके विषय में आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। तो अगर आप एक C S C V L E हैं या फिर आप एक इंडिविजुअल व्यक्ति हैं, अगर आपके पास सी एस सी नहीं भी है तो भी यह वीडियो आप सभी के लिए काम की रहने वाली है, क्योंकि ckyc को जानना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। ckyc kya hai, ckyc certificate कैसे बनाते हैं, ckyc certificate कहाँ पे काम आता है, इसकी जानकारी आप सभी को होना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है आज के इस आधुनिक युग में, क्योंकि अब जब भी कुछ काम पड़ता है तो अगर आपके पास ckyc certificate होता है तो आपका काम बहुत ही आसानी से और इजी तरीके से हो जाता है। वहीं अगर आपका ckyc certificate नहीं बना है तो ऐसे में आपको बार-बार वेरिफिकेशन करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और कई बार सर्वर एरर के चलते आप लोग अपना काम भी नहीं करवा पाते हैं। तो ckyc certificate kya hai और किस प्रकार से इसको आप बना सकते हैं, इसके विषय में कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आप इसी प्रकार की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले देख पाएँ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग यहां पर देख पाएंगे, मैं सबसे पहले आऊँगा ट्विटर पे। ट्विटर पे आ चुका हूं। यहां पे पंजाब नेशनल बैंक के माध्यम से ckyc का जिक्र किया गया है। हालांकि ckyc जो है सन 2017 या 18 से ही स्टार्ट किया गया था। तो अब ckyc kya hai और इससे क्या बेनिफिट है, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे, पंजाब नेशनल बैंक ने यहाँ पर ट्विटर पर ट्वीट करके बताया है कि bank account opening process become easier with central kyc, यानी कि ckyc आइडेंटिफायर। ठीक है, तो यानी कि अगर आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन करते हैं या फिर आप क्रेडिट कार्ड के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं या फिर आपको लोन के लिए आवेदन करना है या फिर आपको अपना डीमेट, डीमेट अकाउंट ओपन करना है, तो अगर आप सभी का central kyc registry यानी कि जो आपका ckyc certificate अगर आपके पास मौजूद है तो आप वन क्लिक के थ्रू ही अपना ckyc एक सेकंड के अंदर कंप्लीट कर सकते हैं। वही अगर आपका ckyc registry यानी कि central ckyc certificate आपके पास मौजूद नहीं है तो ऐसे में आपको अपना पहले आधार वेरिफिकेशन करना पड़ता है, फिर पैन वेरिफिकेशन करना पड़ता है, फिर फिजिकल वेरिफिकेशन करवाना पड़ता है, बहुत सारा तामझाम उसमें होता है, फिर वीडियो ckyc करवानी पड़ती है। लेकिन अगर वहीं अगर आपके पास ckyc certificate है, ठीक है, या ckyc number है, तो आप बस उसी नंबर के माध्यम से वन क्लिक के द्वारा अपना ckyc के द्वारा पूरे काम को कंप्लीट करवा सकते हैं, फिनिश करवा सकते हैं। बहुत ही आसानी से आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, चाहे वो आपका सेविंग अकाउंट हो, करंट अकाउंट हो, डीमेट अकाउंट हो, बिजनेस अकाउंट हो, या फिर आपको लोन लेना हो या फिर क्रेडिट कार्ड लेना हो। ठीक है, तो ये तो आप जान चुके हैं कि ckyc से हम क्या-क्या काम कर सकते हैं और इसके फ़ायदे क्या हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे बहुत ही आसान तरीके से बताया गया, सिंपल भी है, फास्टर भी है और सिक्योर भी है, ये काफ़ी ज़्यादा सिक्योर है। ठीक है, तो ckyc के लिए आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, वैसे तो बहुत से लोगों का ckyc register registration certificate जो है उनके ईमेल पे पड़ा होगा, लेकिन उन लोग को पता नहीं होता है कि ckyc certificate क्या होता है। तो देखिए, जब भी आप ऑनलाइन वीडियो ckyc के द्वारा अगर आपने अपना कभी अकाउंट ओपन करवाया होगा या फिर वीडियो ckyc के थ्रू अपना आपने आ, किसी भी क्रेडिट कार्ड का वीडियो ckyc कंप्लीट किया होगा या लोन के लिए वीडियो ckyc कंप्लीट करते हैं, तो आप सभी का वीडियो ckyc होने के उपरांत 10 से 15 मिनट के बाद आप देखते होंगे कि आपके मेल पर एक ckyc रेफरेंस नंबर आता है, जो कि वही आपका ckyc आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। और वहाँ पर एक सर्टिफिकेट टाइप आएगा जो कि इस प्रकार से उस सर्टिफिकेट पर एक लोगो लगा रहेगा, उस उस पर लिखा रहेगा central kyc, ठीक है, सेंट्रल ckyc से लिखा होता है। तो वो जो सर्टिफिकेट होता है बहुत ही काम की होती है, उससे आप बहुत ही आसानी से अपना कुछ भी काम करा सकते हैं, जिसकी मैंने आपको बताया। लेकिन अगर अभी तक आपने कोई भी वीडियो ckyc नहीं किया या आपके पास वैसा कुछ भी सर्टिफिकेट आपके मेल पे नहीं है या आपका नहीं बना है, तो आप सभी किस प्रकार से अपना खुद का ckyc सर्टिफिकेट बना पाएंगे, इसके लिए आप सभी को इसकी ऑफिशियल साइट पे आना होगा। इसका यूआरएल है C K Y C India dot in slash C K Y C index dot P H P, ठीक है। तो आप लोग जो है इस साइट पे आ जाओगे। इस साइट पे आने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से ये आपका डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे पूरा यहाँ पे देखिए चार चरण में बताया गया है। पहला है ask for your ckyc identification, ठीक है, यानी कि आप यहाँ से बहुत ही आसानी से जो है बिना पेपर वर्क के आप यहाँ पे अपना अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं। सेंट्रल ckyc registry है एक तरह का ये। तो इसमें आपको अपना सेंट्रल ckyc सर्टिफिकेट बनाने के लिए या अपना पंजीकरण करने के लिए किस प्रकार से आपको आगे बढ़ना है, तो देखो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देता है। पहला है रजिस्टर, सेकंड है यहाँ पे लॉगिन का। तो आपको सिंपल यहाँ पे रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक कर देना है अगर आपका सेंट्रल ckyc नहीं बना हुआ है, ठीक है, ckyc सर्टिफिकेट नहीं है आपके पास में। तो इस पे क्लिक करोगे आप सभी के सामने इस प्रकार से यहाँ पर तीनों ऑप्शन आएगा। पहला है F I registration, check status, new institute registration, यहाँ पर F I registration for PDF. तो यहाँ पर आपको जो है न्यू इंस्टीट्यूट रजिस्ट्रेशन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे, इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से एफ आई डिटेल्स आ जाएगा। तो यहाँ पे आप अपना नाम डाल सकते हैं, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद फिर यहाँ पर आप जो है, जैसे कि यहाँ पे अपना नाम डालोगे, इसके बाद यहाँ पे आप सेलेक्ट करोगे, तो यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया है सेबी। इसके बाद यहाँ पर आप जो है सेलेक्ट करेंगे इंस्टीट्यूट टाइप। इसके बाद फिर यहाँ पर आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालोगे, पैन नंबर डालोगे, और इसके बाद यहाँ पर आप सभी को अपना एड्रेस डालना है। एड्रेस डालने के बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे आओगे, यहाँ पर आपका जो भी करस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है वो आपको फिलअप करना होता है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है हेड इंस्टीट्यूट जो होता है उसका डिटेल्स डालनी पड़ती है। तो ये सभी डिटेल्स डालने के बाद आप जब सबमिट पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद आप लोग का जो सेंट्रल ckyc सर्टिफिकेट होता है वो बन जाता है। लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ा सा कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है खुद से रजिस्ट्रेशन करने में, क्योंकि यहाँ पर आप सभी देखेंगे तो यहाँ पर इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशन का जो नाम है वो मांग रहा है, ठीक है। तो आप लोग को तो पता नहीं होगा क्या है। तो यहाँ पर आप लोग को अगर ये प्रॉब्लम आती है तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप सीएससी के माध्यम से भी ckyc सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको अपनी सीएससी आईडी से डिजिटल सेवा पोर्टल में आ जाना है। और अगर आपके पास सीएससी आईडी नहीं है तो को तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आप किसी भी बैंक में जिसका ऑनलाइन अकाउंट ओपन हो रहा होगा, जीरो बैलेंस वाला अकाउंट, ठीक है, जीरो, क्योंकि आपको फ्री में सिर्फ सर्टिफिकेट मतलब है, तो आप जो है किसी बैंक का जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन कर लीजिए ऑनलाइन और फिर वीडियो ckyc के थ्रू अपना वीडियो ckyc कंप्लीट करवा लीजिए और आपका 10 से 15 मिनट में ckyc सर्टिफिकेट बन के आपकी ईमेल पे आ जाएगा। या फिर अगर आप एक सी एस सी वी और अपना ckyc सर्टिफिकेट प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप आओगे, यहाँ आपको मिला दे, दिख, सॉरी दिखाई देता है डीमेट, आपको बस इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, न्यू सर्विस में डीमेट पे इस पे क्लिक करोगे, यहाँ आपको दिखाई देगा sign with CSC connect, आप इस पे क्लिक करोगे। जैसे ही इस पे क्लिक करोगे आपसे आपकी सीएससी आईडी और पासवर्ड मांगेगा। अगर आपका सीएससी आईडी पासवर्ड आपके ब्राउजर में सेव होगा तो फिर वो आपसे आपसे परमिशन मांगेगा, आपको परमिशन दे देनी है, ठीक है। यहाँ पे चलिए मैं अपनी आईडी से लॉगिन कर लेता हूँ और फिर आगे बढ़ते हैं। तो जैसे ही आप अपनी आईडी के द्वारा इसके अंदर लॉगिन हो जाते हैं, लॉगिन हो जाने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से तीन ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आपको जोन से में भी यहाँ पे अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना है, आप यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। अगर अपना आप डीमेट अकाउंट ओपन नहीं करना चाहते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया, आप जो है जो जीरो बैलेंस अकाउंट ओपनिंग हो रहा होगा तो आप किसी भी बैंक का जीरो बैलेंस अकाउंट ओपनिंग करके वीडियो ckyc कंप्लीट करेंगे तो दस से पंद्रह मिनट में आपका जो central kyc सर्टिफिकेट होता है वो जनरेट हो जाएगा, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे बताया, ठीक है। उसके बाद उसमें जो आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है उस नंबर के माध्यम से आप कभी भी अगर आपको ज़रूरत पड़ती है ऑनलाइन किसी भी काम को करने के लिए, जैसे कि आपको पता है कि आज के डेट में बिना ckyc के आप कोई भी काम नहीं कर सकते हैं, तो जब भी आपको ckyc करने की ज़रूरत पड़ेगी तो उस टाइम आपका वही central kyc सर्टिफिकेट में जो आइडेंटिफिकेशन नंबर होगा उसी नंबर के माध्यम से आप इंस्टेंट अपना ckyc कंप्लीट कर पाएंगे और आप लोग काम को कर पाएंगे, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा और सिंपल सा प्रोसेस है जहाँ पर आप सभी central kyc registry के द्वारा अपना अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं, लोन ले सकते हैं, डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे से समझ गए हैं और अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन या डाउट है तो आप सभी हमें comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।